हेलो फ्रेंट्स! अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे चैनल में जो भी आने वाली वीडियो से होंगी उसकी आपको मिलते रहे तो स्टार्ट करते हैं मैज की वेशन से फर्स्ट क्वेशन भारती रेल्वे बोड के नई चेर्मन और सीयो कौन न्यूक्ट हुए है ओप्शन A वी मुर्लीदर ओप्शन B सुनीता शर्मा ओप्शन C जैप्रकाश ओप्शन D विवेक बिंदर सो फ्रेंट्स क्या बता सकते हो इसका सही आंसर क्या होगा लेट सी आंसर ओप्शन B डाट इस सुनीता शर्मा ये रेल्वे बोड के नई चेर्मन और सीयो न्यूक्ट हुए है ओके बारती रेल्वे के आधुनी करिम और सुधारों के लिए किसे इंजिनियर अवार 2020 से सम्मानित किया गया है ओप्शन A वी मुल्दीदर ओप्शन B विनोद कुमार यादव ओप्शन C आईस जैशंकर ओप्शन D विक्रम कुमार तो फ्रेंट्स क्या बता सकते हो सही आंसर कौन सा होगा चो लेट सी तो इसका सही आंसर है फ्रेंट्स विनोद कुमार यादव किस राज्य की सरकार ने घाट पैजल योजना शुरू की है उप्शन A उत्तराकन उप्शन B बिहार उप्शन C उत्तरप्रदेशन उप्शन D गुजरत तो फ्रेंट्स क्या आप बता सकते हो सही आंसर कौन सा होगा कि किस राज्य की सरकार ने पैजल की योजना शुरू की है तो सही आंसर है उत्तराकन कौन से स्टेट के सरकार ने उत्तराकन के राज्य सरकार ने Moving to the further question So friends, क्या बता सकते हो सही आंसर कौन सा होगा Let's see the answer Option A That is Dr. Jailal is the correct answer Moving to the further question Sale Sale का मतलब होता है Steel Authority India Limited तो सेल की पहली महिला द्यक्ष कौन बनी है Option A Soma मंदल Option B आश्वरिया श्रीदर Option C Seema गुपता Option D गायतरी महाजन तो friends, क्या बता सकते हो इसका सही आंसर कौन सा होगा So let's see the answer Option A That is Soma मंदल is the correct answer Moving to the further question किस राज्जे की सरकार ने किसान, फसल, राहत, योजना को शुरू किया है Option A B Option B जारकंड Option C गुजरात Option D हरियान तो friends, क्या बता सकते हो उसका सही आंसर कौन सा होगा Let's see the answer Option B That is जारकंड is the correct answer Means राज्जे की सरकार ने किसान, फसल, राहत, योजना को शुरू किया है Moving to the further question किस राज्जे की सरकार ने एक जिला, एक शिल्प अभियान को शुरू किया है Let's see the options Option A मध्या प्रदेश Option B उत्तर प्रदेश Option C गुजरात Option D हरियान तो friends, क्या बता सकते हो सही आंसर कौन सा होगा चलो, let's see Option A मध्या प्रदेश is the correct answer Moving to the further question उत्तराकण हाई कोट के मुख्या ने आएदिश के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है Option A रागवेंद्र सिंग चोहान Option B रमेश रंगनात Option C रवी मलीमत Option D रवी शंकर जा So friends, क्या बता सकते हो सही आंसर कौन सा होगा Let's see the answer Option A That is रागवेंद्र सिंग चोहान ये उत्तराकण हाई कोट के मुख्या ने आएदिश के रूप में न्यूक्त किया गया है Moving to the further question जम्मू, कश्मिर और लद्धाक उच्छ न्यायले के मुख्या ने आएदिश के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है Option A रागवेंद्र सिंग चोहान Option B पंकज मिथल Option C गोविन मातूर Option D संजीव पैनल जीव तो फ्रेंड्स क्या बता सकते हो सही आंसर कॉन सा होगा चो, let's see the answer Option B That is पंकज मिथल is the correct answer Moving to the further question किस संस्थान के विधार्ती ने विश्व के सबसे हलके फेंटो सैटलाइट क्लामसेंट का निर्मान किया है Let's see the options Option A सस्त्र उनिवर्सिटी Option B पंजाब उनिवर्सिटी Option C आयाईटी देल्ली Option D बनारस हिंदू उनिवर्सिटी तो फ्रेंट्स क्या बता सकते है उसका सही अंसर क्या होगा चलो Let's see Option A सस्त्र उनिवर्सिटी इस दे करेक्ट आंसर Moving to the further question किस लगू फिल्म को साथवे आर्ट इंडिपेंडेंट फिल्म फेस्टिवल में सर्वा स्ट्रेश्ट लगू फिल्म का किताब दिया गया है Option A एक सवाल Option B यती Option C पूनम Option D इन में से कोई नी तो फ्रेंट्स क्या बता सकते है इसका सही अंसर क्या होगा Let's see the answer Option C that is पूनम is the correct answer Moving to the further question हभी बंगज railway station का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है Option A नेहरू जंक्षन Option B अटल जंक्षन Option C इन्दी रगांदी जंक्षन and Option D जहां से रेलवे तो फ्रेंट्स क्या बता सकते है इसका सही अंसर क्या होगा Let's see the answer Option B that is अटल जंक्षन अटल जंक्षन is the correct answer means हभी बंगज रेलवे स्टेशन का नाम बदल कर क्या रख दिया गया है अटल जंक्षन Moving to the further question Melbourne में शतक के लिए किस भारतियव क्रिकेटर को Johnny Mulaak Medal 2020 से सम्मानित किया गया है Option A अजिंक्य रहाने Option B रोहिच्छर्मा Option C K एल राहूल Option D विरात कोली तो फ्रेंट्स क्या बता सकते हो सही अंसर कौनसा होगा Let's see Option A That is अजिंक्य रहाने Is the correct answer Moving to the further question BSF के IG के रूप में किसे नियूत किया गया है Option A Sunil Kumar Option B Ashok Kumar Option C Vikas Gupta Option D Ashwini Gupta So friends क्या बता सकते हो इसका सही अंसर क्या होगा Let's see the answer Option A That is Sunil Kumar Is the correct answer यानि कि BSF के IG के रूप में Sunil Kumar को नियूक्त ही आ गया है Coming to the further question आंद्रा प्रदेश के नए मुख्य सचिफ कौन बने है Option A Vikas Mahajan Option B Siddhartha Option C Sunil Sharma Option D Adityana दास तो friends कि आप बता सकते है इसका सही अंसर क्या होगा Let's see Option D That is Adityanath दास Is the correct answer और आंद्रा प्रदेश के नए मुख्य सचिफ कौन बने है Adityanath दास Moving to the further question Rameshwaram Hindi पत्रकारिता पूरसकार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है Option A Ravish Ravish Ranjan Shukla Option B Vikas Gupta Option C Amir Khan Option D Sonu Sud तो friends क्या बता सकते है इसका सही अंसर क्या होगा Let's see the answer Option A Ravish Ranjan Shukla Is the correct answer यानि कि Rameshwaram Hindi पत्रकारिता पूरसका 2020 से Ravish Ranjan Shukla को सम्मानित किया गया है Moving to the further question 34 वे प्रगति वारता की अध्यक्ष की इसने की है Option A Narendra Modi Option B S Jayashankar Option C Smriti Ani Option D Nirmala Sitaraman तो friends क्या बता सकते है उसका सही अंसर क्या होगा Let's see the answer Option A That is 34 वे प्रगति वारता की अध्यक्ष की इसने की है Narendra Modi ने की है Moving to the further question John Shanshan Asia के सबसे अमीर वक्ति बन गया है यह किस देश के है Option A America Option B Japan Option C Chin Option D Rus तो friends क्या बता सकते है उसका सही अंसर क्या होगा चलो Let's see Option C That is Chin is the correct answer यानि की John Shanshan Asia के सबसे अमीर वक्ति बन गया है और यह किस देश के है यह Chin देश के Moving to the further question भारत का पहला Ethanol plant कहां स्तापित किया जाएगा Option A Bihar Option B Gujarat Option C Carnatic Option D 36 तो friends क्या बता सकते हैं इसका सही अंसर क्या होगा Let's see Option D That is 36 गड़ is the correct answer यानि की भारत का पहला Ethanol plant कहां स्तापित किया गया है 36 गड़ में Moving to the further question किस राज्य सरकार ने Dignite mobile app को launch किया है Option A Haryana Option Bihar Option C Gujarat Option D Punjab तो friends क्या बता सकते हैं इसका सही अंसर क्या होगा इसका सही अंसर है Punjab यानि की Punjab राज्य सरकार ने Dignite mobile app को launch किया है तो friends here my video ends and ये कुछ important questions से जो आपकी competition exams में useful होंगे तो friends अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लीजे and bell icon को press कर लीजे ताकि मेरे चैनल जो भी आने वाली updates होंगे इसकी notification आपको मिल सके Thank you